नमस्कार आप देख रहे हैं मीडिया हंडिट नियूज खबर यूपी के विजनौर से है जहां सरावी पिता दौरा आठ माह की मासूम बच्ची को जमीन पर पटक कर मार डालने का मामला सामने आया है जन्पत बिजनौर के ठाना मडाबली छेत्र के गराम राहत पुर में सरावी पिता ने मासूम बच्ची को जमीन पर पटक कर मौत के घाट अतार दिया घटना की सूचना पुलिस को दी गई पुलिस ने सब को कपजे में लेकर पोस्माटम के लिए बिजनौर भीज दिया और आरूपी पिता को हिरास्त में ले लिया है आपको बता दे कि जन्पत बिजनौर के मडाबली थाना चेत्र के गराम राहत पुर में अपनी पत्नी को लेने गए मडाबली निवासी मौंबन नाजम ने सराब के नसे में अपनी आठ माहा की मासूम बच्ची को जमीन पर पटक कर मार दिया जिससे मासूम की मौत हो गई पुलिस ने सब को कपजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया और आरूपी को हिरास्त में ले लिया बताये जा रहा है कि नाजम मडाबली से अपनी सस्वाल लाहत पुल ने अपनी पत्नी को लेने के लिए गया था सराब के नसे में धुत नाजम के साथ पत्नी ने आने से मना कर दिया पत्नी के केवल ये कहने पर कि मैं सुबह आउंगी बस इसी बास से नारा जोका सराबी पती ने अपनी आठ माह की मासूम बच्ची इधाया को उठा कर जमीन पर पटक दिया नाजम के सस्वाल वाले मासूम को उठा कर नजीमाबाद अस्पताल ले गए जहां डाक्टरों ने उसको मिर्त घोसित कर दिया घटना की सूचना पुलिस को दी गई पुलिस ने सब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए बिजनोर भीज दिया है और आरोपी पिता को हिरासत में ले लिया है मीडिया हंडेट न्यूज बिजनोर से भोपाल सिंग की रिपोर्ट अपनी बेटी को अपनी बड़ी है हूं वह आठ साली की लड़की है अच्छा अपनी बेटी को पटक के मार दिया इसको पूजा हॉस्पिटर में ले जाया गया यह घंटे के बाद उनकी डैत होगी अच्छा अब क्या हो रहा है अब उसको फारवाई हो रही है उसको मुकदमा लिखा जा रहे है उसके खिलाब इसने अपनी एरासत में ले लिया है उसको बच्ची के साहों को पोस्मास्ट के लिए बेजा जा रहा है